सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप लोग Paytm payment bank का बैंक एजेंट कैसे बन सकते हैं। देखिए, बैंक एजेंट बनने के लिए रजिस्ट्रेशन करना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए, इंपॉर्टेंट ये है कि सही जगह, सही लोकेशन और कहाँ पर जो है बैंक एजेंट की वैकेंसी खाली है, ये देख करके अप्लाई करना देखिए इंपॉर्टेंट है। और शायद देखिए यही एक one of the most reason है जिसकी वजह से रजिस्ट्रेशन तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन सबका रजिस्ट्रेशन फेल हो जाता है। उसमें से दो चार लोग ही होते हैं जिनका रजिस्ट्रेशन पास होता है और वो लोग बैंक एजेंट बन जाते हैं। ठीक है, तो आज इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग ये भी चेक करोगे कि कहां पर जो है के वाई सी पॉइंट यानी कि बीसी एजेंट जो है उनका के वाई सी पॉइंट जो है टर्मिनेट हो गया है और वहां पर आप लोग के वाई सी पॉइंट ले सकते हो। ये कैसे आप लोग चेक करोगे, साथ में रजिस्ट्रेशन करने का जो लेटेस्ट प्रोसेस है ये भी आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो देखिए, सबसे पहले मैं आप लोग को चेक करने बता दूं कि कहां पर आप लोग चेक करोगे कि कहां पर लोकेशन खाली है जहां पर आप लोग बीसी एजेंट के लिए यानी कि बैंक एजेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो या फिर केवाईसी पॉइंट जो है आप ले सकते हो वहां पर। देखिए, जैसा कि आपको पता है कि अगर केवाईसी पॉइंट अगर आप ले लेते हो Paytm payment bank का यानी बैंक एजेंट, तो आप लोग की अच्छी खासी कमाई देखिए यहाँ पर होने वाली है, क्योंकि केवाईसी पॉइंट के साथ साथ आप लोग को देखिए एईपीएस का भी सर्विस मिलता है, रिचार्ज का भी मिलता है और इसमें एईपीएस में अच्छा खासा कमीशन देखने के लिए मिलता है अदर कंपनियों की अपेक्षा। ठीक है, तो इससे बेटर है कि आप लोग अगर चाहते हैं इसे Paytm payment bank का बीसी एजेंट बनना चाहते हैं तो आगे इस वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। तो चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ। देखिए, सिंपली आप लोग को गूगल पर लिख करके सर्च करना है Paytm payment bank. ठीक है, Paytm payment bank ये लिख करके आप लोग को सर्च करना है। ये सर्च करेंगे तो पहला वेबसाइट ओपन होगा। ठीक, यहाँ पर जब आप ओपन करेंगे तो ये कुछ इस तरीके का ऐड दिखेगा। तो नीचे आप लोग को स्क्रॉल करना है। देखिए कैसे आप लोग कहाँ पर बीसी पॉइंट का लोकेशन खाली है ये चेक चेक करने का प्रोसेस आप लोग को बता रहा हूँ। ठीक, तो देखिए जब आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे तो आप थोड़ा सा ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है टर्मिनेटेड के वाई सी पॉइंट। देखिए जो ये एक्टिव के वाई सी पॉइंट पर जो है, ठीक है, एक्टिव के वाई सी पॉइंट पर अगर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी आपके आसपास के एरिया में यहाँ पर पिन कोड अगर आप डालते हैं, जैसे कि मेरे केस में मैं यहाँ पर जो है पिन कोड मैं डाल दे रहा हूँ, ठीक है, तेईस बारह तेईस, ठीक है, तो इस पिन कोड में आप देखते हैं कि कितने लोग, कितने के वाई सी पॉइंट जो है एक्टिव हैं। ठीक, तो ये देख सकते हैं कि ये के वाई सी पॉइंट फिलहाल मेरे इस पिन कोड में केवल एक ही है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इनका जो है डिटेल हाइड कर रहा हूँ। तो यही एक के वाई सी पॉइंट इनका जो है इस पिन कोड में एक्टिव है। ठीक है, बाकी इस के इस पिन कोड में कोई भी के वाई सी पॉइंट जो है एक्टिव नहीं है। ठीक, तो अब देखिए यहाँ से एक्टिव को के वाई सी पॉइंट पता चल गया। यहाँ से आप लोग जो है कि अपना पिन कोड डाल लीजिएगा तो आप लोग को पता चल जाएगा कि इस पिन कोड में जो है के वाई सी पॉइंट मिला हुआ है या फिर नहीं। अगर के वाई सी पॉइंट मिला हुआ है तो उम्मीद कम रखिएगा कि आप लोग को के वाई सी पॉइंट मिलेगा। ठीक, एक चीज़ और देखिए आपको बता रहा हूँ। ठीक, तो अब देखिए सबसे पहले टर्मिनेटेड आप लोग चेक कर लीजिए। वो चेक कर लीजिए आपकी कौन सा एक्टिव है, तो आप लोग जो है टर्मिनेटेड में चेक कर लीजिए कि कौन सा के वाई पॉइंट के वाई सी पॉइंट जो है बंद हो गया है, जिसके जगह पर आप लोग ले सकते हो। तो टर्मिनेटेड के वाई सी पॉइंट पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक सेलेक्ट स्टेट करने का ऑप्शन दे रहा है। तो यहाँ से आप लोग जो है स्टेट आप सेलेक्ट कर लिए। मेरे केस में उत्तर प्रदेश से हूँ और यहाँ से जो है जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट या फिर जो भी आपका एरिया पड़ता होगा आप उसे सेलेक्ट कर लीजिएगा। मेरे केस में वाराणसी मैं यहाँ से सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। और देखिए ये जो के वाई सी पॉइंट जितने भी हैं, जैसे कि ये जगदम्बा सी डी कॉर्नर ये है, इनका भी के वाई सी पॉइंट जो है टर्मिनेट हो गया है, यानी कि अब जो इनका के वाई सी पॉइंट था वो बंद कर दिया है पेटीएम ने, ठीक है। तो अब आपको मान लीजिए कि अगर आप वाराणसी से आप बिलोंग करते हैं तो वहाँ पर आप लोग लक्ष्मी मोबाइल के नाम से, कम्युनिकेशन के नाम से, कस्टमर केयर से बात करके या फिर जो Paytm payment bank का बैंक एजेंट है उससे बात करके जो है आप लोग इसके नाम से या फिर मतलब इसके जगह पर आप अपने नाम से जो है के वाई सी पॉइंट ले सकते हैं। बता दूं आप लोगों को कि नया देखिए के वाई सी पॉइंट इस समय नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। तो इसलिए अगर आप लोग चाहते हैं तो जो टर्मिनेटेड के वाई सी पॉइंट हैं इनके इनके जगह पर आप लोग जा करके ले सकते हैं, ठीक। तो ये तो आप लोग को पता चल गया कि आप लोग कैसे चेक करोगे कि कहाँ पर लोकेशन खाली है बैंक एजेंट का, ठीक। तो ये तो आप लोग को पता चल गया। अब चलिए आप लोग को बताता हूँ कि कैसे जो है अप्लाई करना है, आप लोगों को अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो कैसे करना है, ठीक। तो मैं आपको बता दूँ कि इसी में ही आप लोग देख सकते हैं register as a K Y C point लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये डिटेल आप लोग को यहाँ पर फिल करने के लिए आ जाएगा। या आप तो कहोगे कि नहीं इसे तो मैंने पहले भी बताया है, ठीक है। लेकिन देखिए इसे बताना इंपॉर्टेंट नहीं था, इंपॉर्टेंट ये था कि कैसे आप लोग चेक करोगे कि कहाँ पर लोकेशन खाली है। क्योंकि देखिए एक पिन कोड में या फिर एक जगह पर आप लोग को दो दो के वाई सी पॉइंट नहीं मिलते हैं, केवल एक ही मिलता है, ठीक है। और इस समय तो नया के वाई सी पॉइंट मुश्किल है, थोड़ा सा मिल रहा है, हाँ, लेकिन जो टर्मिनेटेड है उनके जगह पर आप लोग का के वाई सी पॉइंट जो है मिल जाएगा, ठीक। तो उसके लिए आप लोग कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा अपने जो Paytm payment bank के एजेंट हैं आपके एरिया में होंगे, आपको पता चल जाएगा जब आप लोग गूगल पर सर्च करेंगे तो, या फिर लास्ट में बता दूंगा कैसे आप सर्च करेंगे, ठीक। तो देखिए यहाँ पर रजिस्टर करने के लिए आप लोग को यहाँ पर मोबाइल नंबर अपना देना होगा, इसके बाद फुल नेम देना होगा, इसके बाद बिजनेस का एड्रेस देना होगा, कहाँ पर आप लोग काम कर रहे हैं, इसके बाद पिन कोड दे, देना होगा। देखिए पिन कोड इंपॉर्टेंट है, मैं आप लोग को साफ साफ बता रहा हूँ। देखिए पिन कोड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पिन कोड के माध्यम से ही आप लोग का जो रिजेक्शन या फिर कैंसलेशन का जो प्रोसीजर होता है इसी पिन कोड के ही माध्यम से होता है। जैसा कि मैंने आप लोग को भी बताया कि जो एक्टिव के वाई सी पॉइंट है उसे आप लोग पिन कोड से यहाँ से आप लोग सर्च कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पिन कोड आप लोग डाल करके, तो जो भी आपका पिन कोड होगा यहाँ से डालकर सर्च करेंगे तो अगर मान लीजिए के वाई सी पॉइंट मिल जाता है तो, तो भाई आप लोग को थोड़ा सा मिलने में परेशानी होगी, आप लोग जो है प्रयास जरूर कीजिएगा, ठीक। तो अदरवाइज़ मान लीजिए आपके पिन कोड में नहीं बता रहा है वहाँ पर, तो आप लोग अपना पिन कोड यहाँ पर डालिएगा। और यहाँ पर बोला ये कि do you have a fixed outlet, तो यहाँ पर एस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद are you an existing जो है customer service for the any other bank, किसी और बैंक का अगर आप बीसी पॉइंट रन करते होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, इस बार सबमिट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। ये करने के बाद देखिए अगर आपका जो लोकेशन मैंने जिस तरीके से बताया है, अगर सही तरीके से अगर आप लोग फॉलो करते हो जो मैंने तरीका बताया तो आप लोग को देखिए जो बीसी पॉइंट है हंड्रेड परसेंट श्योर है जो हमें मिल जाएगा, ठीक है। उसके लिए आप लोग के पास ज़रूर कांटेक्ट करेंगे, जो भी बीसी एजेंट यानी कि आपके ऊपर के अधिकारी होंगे आपके पास कांटेक्ट करेंगे के वाई सी पॉइंट देने के लिए, ठीक। अगर ऑलरेडी उस पिन कोड में अगर कोई काम कर रहा होगा इससे पहले के वाई सी पॉइंट लेकर के, तो भाई आप लोग को मिलने का जो उम्मीद है कम है, ठीक है। इसके बाद आप लोग के पास कोई भी कॉल नहीं करेगा। तो I hope इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।